हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि गाय भैंस की बच्चेदानी में इंफेक्शन संक्रमण का Best इलाज। यदि गाय भैंस की बच्चेदानी में इंफेक्शन हो जाए, चाहे वो सर्विक्स में हो, बच्चेदानी हो, गर्भाशय में हो, यदि जब भी यदि संक्रमण या इंफेक्शन हो जाता है तो उस स्थिति में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत देखने को मिलती है। और उस इंफेक्शन व संक्रमण की वजह से जो पशुपालक हैं वह अपनी गाय भैंस को गर्भ नहीं ठहरा पाते हैं और वह संक्रमण पशुओं के लिए बहुत ही घातक सिद्ध हो जाता है। यदि आप उन्हें प्रॉपर समय पर यदि उनका डायग्नोसिस नहीं किया और डायग्नोसिस करके आप उन्हें उस तरह की दवा नहीं दी, यदि आपने डायग्नोसिस सही नहीं किया और दवा दूसरी दे दी तो भी बच्चेदानी का जो इन्फेक्शन है वह संक्रमण पशुओं का जा नहीं पाता है। और उसकी वजह से यदि आप चाहे कितनी बार तो आप एआई करवा लें या नेचुरल करवा लें, पशु गर्भ नहीं ठहर पाता है। या यदि आपके पशु में इस तरह का इन्फेक्शन हो जाता है तो पशु प्रॉपर हीट में नहीं आता है। इस तरह के सिम्टम्स देखने को मिलते हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। इसमें क्या होता है कि कई बार पशु की इस तरह की संक्रमण से पशु की बच्चेदानी है वो लंबे समय तक खुली रहती है, उसकी वजह से उसमें डिस्चार्ज है वो लंबे समय तक डालता ही रहता है, तो वह कभी भी पशु गर्भ नहीं ठहर पाता है। इसी के साथ साथ कई बार यदि आपने देखा होगा कि पशु की जो बच्चेदानी से डिस्चार्ज मामूली मामूली सा उस पर लगा ही रहता है और वह पशु कई बार जो आप यही नेचुरल करवा लेते हैं फिर भी वह पशु गर्भ नहीं ठहर पाता है, तो उसकी दिक्कत से भी सर्विक्स में इन्फेक्शन होने की वजह से होता है। कई बार यदि आपने देखा होगा कि यदि आपके जो वेटरनेरियन हैं वो चेक करते हैं तो बताते हैं कि बच्चेदानी में सूजन हो गई है, तो जिस प्रकार से हम मेट्राइटिस बोलते हैं तो वह यदि हो जाए तो मेट्राइटिस भी यह पशुओं के लिए ख़तरनाक साबित हो सकता है। तो मेट्राइटिस के अंदर पशुओं की जो बच्चेदानी है उसमें सूजन आ जाती है और वह सूजन धीरे धीरे कई बार क्या है कि बड़े एंड लंबे समय तक क्रोनिक मेट्राइटिस में चला जाता है, फिर उसमें पायोमेट्रा की शिकायत हो जाती है। तो कई बार देखा होगा कि पशुओं की जो बच्चेदानी में जो डिस्चार्ज तो डाल रहा है लेकिन मटमेला मवाद जैसा गाढ़ा गाढ़ा डिस्चार्ज डाल रहा है, उससे तो हमें साफ साफ दिखने लग जाता है कि उसमें इन्फेक्शन हो चुका है। कहीं पर जो गाढ़ा गाढ़ा डिस्चार्ज डालता है उसमें भी यही करके चले जाते हैं, एआई वर्कर हैं या कोई और हैं, जलपान साफ साफ दिख रहा है कि गाढ़ा डिस्चार्ज आ रहा है, मवाद रूपी आ रहा है। कई बार तो वह मवाद बदबू भी मारने लग जाती है। तो कई बार जो पशुपालक बुलाते हैं कि उसकी आप यही कर दो, आप उसे सफाई सफाई कुछ भी नहीं करनी या कुछ दवा नहीं छोड़नी, आपको यही करनी है। उस स्थिति में आप भूल कर भी इस तरह के केस को आप पहले ही पशुपालक को अच्छी तरह से बता दें ताकि आपको क्या दवा देनी चाहिए वह भी आज की वीडियो के अंदर पूरी डिटेल से बताऊंगा। वीडियो लंबी हो सकती है, स्किप करके मत देखना।
देखो, पशुओं में इस तरह का यदि इन्फेक्शन हो जाए, जो मैंने आपको शॉर्ट में बताया, हालांकि इन सभी के बारे में लॉन्ग में वीडियो बनी हुई है, मेट्राइटिस का इलाज कैसे किया जाता है, लॉन्ग में किस तरह के सिम्टम्स, पायोमेट्रा का किस तरह से इलाज, सर्वेटाइटिस है, सर्विक्स में जो है इन्फेक्शन उसका कैसे इलाज, पूरी डिटेल से हर टॉपिक पर आठ आठ दस दस मिनट की वीडियो अपने चैनल है इस पर बनी हुई है और उसका इलाज सहित। लेकिन ये शॉर्ट में बताया गया है कि यदि पशु में जब बच्चेदानी में इन्फेक्शन या संक्रमण हो जाता है तो आप किस तरह से उसका इलाज करके आप अपने पशुओं को गर्भ के लायक बना सकते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब भी यदि आप अपने पशुओं की जैसे डिलीवरी होती है या डिलीवरी भी नहीं हुई है, कई इस तरह के पशु हैं, तो आप उनमें जो वेजाइनल इन्फेक्शन जिस प्रकार से डिस्चार्ज डाल रही है, मोटा डाल रही है, मवाद रूपी डाल रही है, उसमें गंध आ रही है, तो उसके अंदर यूटेराइन टॉनिक का प्रयोग उस पशु में करवाना ही करवाना है। यदि यूटेराइन टॉनिक का प्रयोग नहीं करवाएंगे तो बेटर रिजल्ट मिलने वाला है। उदाहरण दे रहा हूँ, आप कोई भी किसी भी कंपनी का यूटेराइन टॉनिक ले सकते हैं। बहुत इस तरह कमेंट्स करते हैं कि सर आप जो इन वेटरनरी की मार्केटिंग बहुत अच्छी तरह से कर लेते हैं। मैं मार्केटिंग बिल्कुल भी नहीं करता, जो अच्छी तरह की दवाएं उनके लिए बताता हूँ, आपकी मर्जी है जिस तरह की दवा लें। हालांकि जिसका अच्छा रिजल्ट होता है वह मैं आपके लिए लेकर के भी आता हूँ ताकि पशुपालकों को ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिले। इसमें मार्केटिंग क्या है, मतलब हर तरह की कंपनियाँ हैं उनके बारे में बताने की कोशिश करता हूँ, चाहे छोटी हो या बड़ी हो। लेकिन देखो इसके अंदर जिस प्रकार से ट्रेंड टोनिक का यूट्रासेप आता है, जिस प्रकार से ये है मेनकाइंड का, कोई भी हो, किसी भी कंपनी का यू, यूट्रीवाइव हो, एक्जापार हो, हिमरोप हो, कोई सा भी आप प्रयोग कर सकते हैं। उदाहरण बताया तो ये आप 100 एम एल सुबह और 100 एम एल शाम लगातार आप उस पशु को 5 से 10 दिन कौन सी स्थिति में देना है, जब पशु की बच्चेदानी में मवाद रूपी आए, इन्फेक्शन हो, उसमें बदबू आए, या तो आप उस स्थिति में इस दवा का प्रयोग जरूर करवाना है। समझ गए आप। रही बात यदि पशु में जिस प्रकार से उनकी सर्विक्स से डिस्चार्ज आता रहता है, सूजन है, बच्चेदानी में सूजन है, और रही बात उसके अंदर सर्विक्स में सूजन है, तो आप उसमें एक एंटीबायोटिक इंजेक्शन का जरूर प्रयोग करना होगा। वह एंटीबायोटिक के तौर पर आप जिस प्रकार से अक्सनल इंजेक्शन आता है जिसके अंदर साल्ट है Ceftiofursodium, अक्सनल इंजेक्शन हो या इसके अंदर Ceftiofursodium की कोई भी किसी भी कंपनी का हो, जरूरी नहीं कि जोइटिस का हो, किसी भी कंपनी का हो, जो इस तरह का पाउडर फॉर्म में इंजेक्शन आता है, इस इंजेक्शन का प्रयोग आप एक ग्राम से लेकर के सौ ग्राम तक, आपको एक ग्राम से लेकर के एक पॉइंट पच्चीस ग्राम इसमें टेजो भी आता है, उसका भी प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं। ये एंटीबायोटिक आती है Ceftiofursodium, ये आपको लगातार तीन दिन से लेकर के चार दिन तक आपको प्रयोग करवानी है इंट्रामस्कुलर, अपने पास नज़दीक यदि वेटरनेरियन है उनसे। ये इंजेक्शन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है यदि पशु की बच्चेदानी में इन्फेक्शन व संक्रमण हो गया है तो ये इंजेक्शन भी उसको ज़रूर लगाएं। इसी के साथ साथ यदि आपके पशु में जिस तरह से पायोमेट्रा है, मेट्राइटिस है, क्रोनिक मेट्राइटिस हो गया है, बहुत ज़्यादा मवाद भर गई है उसके अंदर, कई बार बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है, तो आपको साथ में वेट मेट इंजेक्शन जिसके अंदर साल्ट क्लोप्रोस्टेनोल साल्ट का ये इंजेक्शन उस पशु को बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये इंजेक्शन यदि पायोमेट्रा, क्रोनिक मेट्राइटिस है, बहुत ज़्यादा अंदर डिस्चार्ज भरा हुआ है तो ये ज़रूर लगाएं। ये क्या करता है कि बच्चेदानी का मुंह खोल करके उस डिस्चार्ज को बाहर फेंकने का काम करता है ताकि पशु की बच्चेदानी की सफाई अच्छी तरह से हो जाए। तो अपने वेटरनरियन से दो एम एल ये इंजेक्शन भी उस पशु को ज़रूर लगवा लेना चाहिए यदि इस तरह की दिक्कत है। देखो मैं जल्दी जल्दी आपको इसलिए बता रहा हूँ कि इस तरह के जो है, रही बात ये इंजेक्शन आपको एक ही प्रयोग करना है, ऐसा नहीं है कि आप आज लगा दिया कल लगा दिया, लगातार आपको प्रयोग नहीं करना, आपको एक सिंगल डोज ही आपको इस इंजेक्शन की प्रयोग करवानी है। इसी के साथ साथ जब बच्चेदानी में इंफेक्शन संक्रमण बहुत ही ज़्यादा दिक्कत है तो आप उस इसमें बच्चेदानी में दवा भी एंटीबायोटिक दवा ज़रूर छुड़वानी है। यदि आपके पशु में इस तरह की दिक्कत है, संक्रमण से बचाना है तो एंटीबायोटिक के तौर पर जिस तरह से आपको Meriflox iu आता है, बहुत इस तरह की एंटीबायोटिक दवा आती है, उनके बारे में मेरे चैनल पर वीडियो, लेकिन ये उदाहरण के तौर पर बताया जा जिसके अंदर साल्ट ये आता है, लिवोफ्लोक्सासिन है, ये जो साल्ट की है ओरिंडाजोल है, तो इस साल्ट की आपको साठ एम एल की ये दवा बच्चेदानी में आपको लगातार तीन दिन से लेकर के बहुत ही ज़्यादा दिक्कत है तो कई बार पाँच दिन भी दवा छुड़वाई जाती है, लेकिन ये दवा आपके वेटरनेरियन से ज़रूर लगवा लें। जो आपको स्क्रीन के ऊपर जो वीडियो चल रही है, जो मैंने जो इंजेक्शन बताए हैं, जो जिस तरह से यूट्रासो बताई है दवा, यूटेराइन टॉनिक बताया है, रही बात जो मैंने इंजेक्शन बताया एक्सनल Ceftiofursodium बताया है, वेटमेट इंजेक्शन बताया है, इसी के साथ साथ जो अदर जो एंटीबायोटिक जो दवा छोड़ने के लिए बताई है, इन दवाओं का प्रयोग यदि आप प्रयोग करवाएंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आप अपनी गाय भैंस में पाएंगे। जब इससे आप अपने बच्चेदानी की गाय की बच्चेदानी का इन्फेक्शन संक्रमण दूर कर सकते हैं। और ये दवा प्रयोग करवाने के बाद में जब भी यदि पशु बीस इक्कीस दिन बाद में हीट में आता है तो एक हीट आप उसको ज़रूर छुड़वा देनी है ताकि उसकी अच्छी तरह से सफाई हो सके। उसके बाद में जब यदि आपका पशु हीट में आए तो आप उसमें यही वह नेचुरल करवा सकते हैं। तो क्या करवाना चाहिए, पशु गर्भ ठहराना है तो कौन से इंजेक्शन लगाने चाहिए, दो तरह के जो मैंने वीडियो बनाई है उस तरह का प्रयोग करें, आपके गाय भैंस हंड्रेड परसेंट तक गर्भ ठहर जाएंगे यदि आपने जो स्टेप बाय स्टेप यदि जो प्रक्रिया यदि आप अपने पशु में अपनाएंगे तो। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक या वेटरनरी स्टूडेंट है उनके साथ आप शेयर जरूर करें, क्योंकि इस चैनल पर इसी तरह की नॉलेज भरी वीडियो इस चैनल पर ऐसे आती रहेंगी। इसी तरह से वीडियो देखते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।